असलाम वालेकुम, dear students, कैसे हैं आप सब आएए, आज हम discuss करते हैं, अपना biology का chapter number one, जिसमें हमने discuss कर चुके हैं, brandvian and branches, relationship of science with other, biology with other science, हमने उसको बाद discuss किये, careers, और फिर हमने पढ़ा Quran and biology, आज जो हम पढ़ेंगे, वो हम मुस्लिम, scientist के बारे में पढ़ेंगे, dear students, कुरान पाक में जो आयात हैं, हदायात हैं, वो अल्लाद आला की तरफ से नाजिल करते हैं, इसलिए ये इमान और यकीन का तकाज़ा ये है, कि इन आयात और अलूम के सर्चेश्मे के उपर इमान लेके आया जा सके, science एक हत्मी और आकमी इल्म नहीं है, ये इनसान के तजर्बे और मुशहदाद के बन्याद पर अखस किया गया, हर दिन इसमें तबदिल लिया आती है, अगर एक हाई पोटेसिस आज ठीक हैं, तो वो कल हमारे पास घलत साबिक भी हो सकता है, तजर्बात की बन्याद पर हमारे पास हासिल किया गया इल्म, दरसल एक बदलने वाला इल्म है, जबके हम बात करें कुरान पाक की, तो कुरान पाक का इल्म एक हत्मी इल्म है, ठीक है कुराने पार्ट में बेशमार आयाते हैं हमने जो डिस्कस किया था अपने पार्ट थ्री में हमने डिस्कस किया creation from water, हमने डिस्कस किया creation from clay, हमने डिस्कस किया concept of classification, उसके बाद हमने step of creation के बाद की, ठीक है? आज जो हम पढ़ेंगे वो है हमारे पास, मुस्लिम साइंटिस्ट के बारे में मुस्लिम हमारे पास अगर हिस्ट्री का मुताला किया जाए, यह एक interesting subject है यह दिल्चस्पी से ब्रपूर मुझू है, ठीक है? तारीख के मुतालाश हमें बहुत से अस्बाब आसिल होते हैं इसमें, अस्बाक गुजश्टा तारीख हमें बहुत से स्बाब याद करवाती है दूसरी कौमों के बाकियात से हमें इबरत हासिल होती है हमें नसीहत हासिल होती है अगर हम तारीख का मुताला करें, इन्सानी जिन्दगी का मुताला करें दुनिया के अंदर अल्द आल्द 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 के हसूल पर जोड़ दिया नभी करीम ने कि एक हदीश है इल्म हासिल करो मा की गोट से लेके कबर की गोट तक नभी करीम से लेका फर्मान है इल्म हासिल करो इल्म की तल्ब हर मुसल्मान मर्द और अरत पर फर्ज़ करान एफाद में आल्ला सवाल करते हैं क्या इल्मों वाले करगर इल्मों वाले ब्राबर। बच्टे हے आइल्म एक नभी के वारिसाटर और फर्मान है इल्म की इसका तर्ज़मा है कि एहल इल्म नभीयों के वारस ये तमाम अदीश और आयात इल्म की एहमियत की तरफ इशारा करती है अगर सहाबा की सीरत को पढ़ा जाए कुरान पाक की तालीम की जाए उसका हमारे पास हल यही है कि इल्म हासिल किया जाए दुनियावी और आखरत का इल्म हमारे लिए बहुत जुरूरी है हम इस दुनिया में रहने के लिए हमें समझना है हमें यह सीखना है कि दुनिया में गुजर बसर कैसे करे और अल्ला की रजा और खुशनुदी कैसे हासिल करने है दुनिया के तमाम अलूम का सरचेश्मा मुंबा हमारे पास गुरान मजीद है कुरान इस पाक मरके ने हमारे پास त्माम अलूब त्माम अलूब जो आखस किया जाते हैं कर्ष। क्यां और भादें वो सारी बातें वो सब कहके'कह जो चोड़ा सो साल पहले इंसान के इल्म में नहीं थे जिनसे इंसान नवाकिफ था वो कुरान पाक के अंदर अल्ला ताला ने आया थे जब आज का साइंसदान आज का इंसान इसका मताहिला करता है तो हमारे पास तो हकीकत की तलाश उस इंसान को मजबूर कर देती है कि वो इसलाम कबूल करे इसी वज़ा से आज सबसे ज़्याद दुनिया में ज़्यादा पहला हुआ मजभ हमारे पास इसलाम है जब तक मुसल्मान अल्ला ताला के नबी की सीरत नबी पर अमल करते रहे कुरान पाक के एकामात पर पहरा रहे उस पर साबित कदम रहे तो उन्होंने काम्याबी हासिल के यही वो इल्म था जिसके बन्याद पर मुसल्मानों ने दुनिया में हुक्मरानी थी यही वो इल्म था जिस पर मुसल्मानों ने हुक्मरानी थी अपने असूल को इसलाम के मुक्ताबिक हम बात करें मुसलिम साइंटिस्ट की तो जादर बिन आयान को हम डिसकस करेंगे हम अब्दुल्माली अस्माई को देखेंगे हम बूली सीना को देखेंगे ये सारे वो मुसल्मान थे जुन्होंने बहुत से अजात की बने होटा ली लेकिन अगर हम तरीख का मुताला करें तो हमारे पास दूसरा रुख मगरिब का है, वेस्ट का है इन्होंने खुदगर्जी से काम लिया, मुसल्मानों से इल्म हासिल किया मुसल्मानों से हासिल करदा अलूम पर अपनी मोहर लगा दी अगर हम तरीक का मताला करते हैं तो हमें मुसल्मान साइंसदान के नाम बहुत कम दिखाई देते हैं लेकिन वो मुसल्मान ही थे जिनने दुनिया में अम्ली तौर पर काम किया इलाम एकवाल के अशार इस हवाले से इस हाकिकत की तर्जमाने करते हैं मगर वो इल्म के मुटी किताबें अपने आबा की जो देखें इनको यूरप में तो दिल होता है सी पारा जिनों ने अलूम के अंदर गहराई और वुस्षत हासिल की उन्नी के बदोलत आज की जदीद साइंस हमारे दर्मयान मजूद है आज की एजदात हमारे जिद्गी में असाइशे लिए है इसी तारीख के पेशे निज़र आज हम डिसकस करेंगे कुछ मुसल्मान साइंसदानों को और उनके कारनामा को आईए देखें सबसे पहले हम डिसक करते हैं जावर बिन हयान को जावर बिन हयान हमारे पास उन मुसल्मान साइंसदानों में से एक हैं जोने ने बायलोजी में बहुत खिद्मात सर अंजाम दिये इनकी तारीख साथ सो एकी से लेके आठ सो पंद्रा तक एडी एडी का मतलब है आफ्टर अदेथ ओफ क्राइज एस साल इसलाम की के इतने साल गाल ठीके यह इस वीक लिंडर के मताविक है यह हमारे पास M.C. के इस पॉइंट के लिए इंपॉर्टन है अबजेक्टिव टाइप कोस्टिन के लिए इंपॉर्टन है जाबर बिन हायान जो पेदाईश का है वो इनका एरान में यह पैदावर और इन्होंने अद्वियाद की प्रेक्टिस एराक में की इन दोने इंफॉर्मेशन किस नहीं करने है पैदाईश कहां पे हुई एरान में प्रेक्टिस कहां पे की उन्होंने एराक में उन्होंने प्रेक्टिस की एक्सपेरिमेंटल इंवेस्टिगेशन इन्होंने तजर्बात के जरीए तहकी की किनोंने मतारिक किनोंने करवाए था जाबिबिन है ने सिल्फियूरिक एसिट को डिस्क कवर किया था जाबर बिन हयान की मजीद क्या खिदमाते हैं वो हम आगे डिसकस करते हैं इन्होंने एनिमल और प्लांट्स पे किताबे लिखी जानमरों और पोदों पर कुछ किताबे लिखी जो मशूर दो कुतबें वो अलनबतात और अल हैवान में जानमरों से रेलेटर गी एंसी कोज में पोच लगते हैं यह हमारे पास शॉर्ट कोस्टन में पोच सकते हैं कौन सी दो किताबें थी यह हमारे पास इनका पैदा कहा हुए और इन्होंने मैडिसिन की प्रेक्टिस कहां पे की अब जो हम डिसकस करने ले गए हैं दूसरे मусовान साइंसदान को मतलब दूसरे साइंटिस्ट को लेकर यह पहले मुसलमान साइंसदान थें जिन्होंने जानलों की डिटेल्स टड़की यह हैं अबदलमालिक असमाई ठीक है अब इन्हों की मच्शूर किताबें हैं अलहाविल,प्णहाल,बख् अगर हम अबिल की बात करें तो अबिल जो है कैमल को कहते हैं अलखेल होर्स को कहा जाते हैं अलवुहुश एनिमल को कहा जाते हैं खलाख अल इंसान, इंसानों की पिदाईश, क्रियेशन ओफ एनिमल कैमल जो हमारे पास उंट है होर्स हमारे पास गोड़े को कहते हैं एनिमल जानवरों को उसके बाद देखें तो इनकी ये पैदाइश का 740 से लेके 828 आफ्टर डेथ AD ठीक है ये हमारे पास इंपॉर्टन्ट MC कोज़ हैं वो डिफरेंट बुक्स के नेम लिख सकते हैं अब कैसे थे हैं पॉइंट रौट करें अबदिलमाली असमाई की कों सी रहे हमारे पास जाजबर बिन हयान की कोंसी है उनका लाइफ्सपैन कैया हमारे पास उनकी फिमस बुक कों सी है और पहले मुसलमान साइंसदान कौन थे जिन्होंने एनिमल्स की डिटेल में स्टड़ी की अगर हम बोली सीना की बात करें तो यह हमारे पास इनका जो लाइफ स्पैन है 980 से 1037 मतलब 1037 80 है इन्हें founder of medicine भी कहा जाता है मगरिब में इन्हें एवी सीना के नाम से जाना जाता है आज भी इनकी बुक्स यूर्पियन मुमालिक की डिफरेंट यूनिवस्टिस में पढ़ाई जाती है यह हमारे पास physician थे, philosopher थे, astronomer थे और poils भी थे हमारे पास philosopher फलसफादान को कहा जाता है astronomer हम और poils हम शायर को गयता है अगर हम इसकी feathers डिटेल देखें तो हमारे पास कुछ ऐसी बुक्स हैं जो इनकी मशूर किताब है जिसका नाम है अलकनोन फिल तिब अलकनोन फिल तिब का मतलब है, canon of medicine in west, कनोन तिब के कनोन यह हमारे पास physician भी थे, philosopher भी थे, astronomers भी थे और poils भी थे अब हमारे पास जिसमें जो question पूछा जाता है वो पूछा जाता है कि famous book कौन सी थी अलकनोन फिल तिब भू अली सेना की इस किताब को यॉरप ने canon of medicine कहा जाता है यह हमारे पास important information है objective type question में पूछ सकती है Dear students, आज जो हमने discuss किया मुसलमान science-दानों को उनकी life span को discuss किया, उनकी किताबों को discuss किया, हमने उनके different details को discuss किया यह हमारे पास subjective type के लिए भी बहुत important है objective plus subjective इसमें हमारे पास short question भी आज जा चुका है और long question भी इस पे पूछा जा चुका है इसको आपने short question point of view से और long question point of view से इसको अच्छे से त्यार करना है आप इसको points को no down कर सकते हैं, अच्छी तरह से आपने इसको memorize करना है उमीद है आपने आज का lecture अच्छी तरह से समझ लिया होगा और अपने points को no down कर लिया होगा